Hii Everyone, IGNOU का रीजनल सेंटर दिल्ली वन है। इसमें असाइनमेंट सबमिशन की जो गाइडलाइंस है उसका पीडीएफ अपडेट करा गया है, लेकिन मैक्सिमम रीजनल सेंटर्स के जो लिंक हैं, या मैं यूँ कहूँ स्टडी सेंटर्स के जो लिंक हैं, वो अभी भी अपडेट नहीं हुए हैं। तो be very careful while submitting your assignment online, और कुछ टाइम में ये लिंक्स अपडेट हो जाएंगे तो पीडीएफ को दोबारा से बार बार डाउनलोड करके देखिएगा। अब मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको बताता हूँ। ये जो पीडीएफ है आरसी वन दिल्ली की वेबसाइट पर आ गई है और यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हो कि सेशन 2023 के लिए पीडीएफ है, साफ-साफ लिखा हुआ है। लेकिन आप कोई भी गूगल फॉर्म का लिंक ओपन करोगे, जैसे मैं यहाँ पे पहले ही जो गूगल फॉर्म है उसका लिंक ओपन कर लेता हूँ, तो यहाँ पर ये लोग क्या दिखाएंगे, ये देखिए, ये दिखा रहा है कि भाई जून 2023 सेशन के लिए लिंक है और ये लिंक अब असाइनमेंट या फिर रिस्पॉन्स एक्सेप्ट नहीं कर रहा ये गूगल फॉर्म। तो maximum regional maximum study centre का जो गूगल फॉर्म आया है सब में ऐसा ही दिखा रहा है, बट कुछ कुछ का अपडेट भी हुआ है। मैं आपको दिखा दूंगा अभी प्रूफ के साथ कि कहाँ अपडेट हुआ है। जैसे ये दूसरा स्टडी सेंटर है आरसी दिल्ली का वन का, तो इसका भी दिखा रहा है कि अभी हम नहीं ले रहे हैं। तो अब सबसे पहली चीज़ तो आपको अपना स्टडी सेंटर देखना है कि आपके स्टडी सेंटर की गाइडलाइंस क्या बोल रही हैं। जैसे यहाँ पर आपका चाणक्यपुरी में स्टडी सेंटर है आपका जीसस एंड मैरी कॉलेज, यहाँ पर सैटरडे नहीं, यहाँ पर सिर्फ संडेज़ में असाइनमेंट सबमिट होंगे और हार्ड कॉपी में। तो जो स्टडी सेंटर के आगे जो भी गाइडलाइंस लिखी गई हैं उसी गाइडलाइंस को फॉलो अप करते हुए आपको असाइनमेंट सबमिट करने हैं। अगर ऑनलाइन बोला जा रहा है ऑनलाइन कीजिए, ऑफलाइन फिजिकल मोड में बोला जा रहा है तो ऑफलाइन ही आपको करने हैं। कुछ कुछ स्टडी सेंटर सिर्फ और सिर्फ संडेज़ में और कुछ कुछ सैटरडे और संडेज़ में सबमिशन करवा रहे हैं और कुछ कुछ study centre Monday to Friday में भी सबमिशन करवा रहे हैं। जैसे यहाँ पे एंड्रयूज़गंज के अंदर कुछ इग्नू प्रोग्राम स्टडी सेंटर है R A K college of nursing, तो इसको भी आप लोग फॉलो अप कर लीजिएगा। अब जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में आपसे कहा कि कुछ कुछ गूगल फॉर्म्स तो ओपन हो रहे हैं, लेकिन मैक्सिमम गूगल फॉर्म ओपन नहीं हो रहे हैं। जैसे शेख सराय के अंदर कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज़ है, चलिए इसको हम ओपन करके देखते हैं एक बार। ये इसका भी ओपन नहीं हो रहा। और नीचे स्क्रॉल करते हैं, हम दूसरा ओपन करके देखते हैं। मैदान गढ़ी में एक और सेंटर यहाँ पे दिखा रहा है, अगेन इसका भी ओपन नहीं हो रहा। तो मैक्सिमम स्टडी सेंटर का एज I said open नहीं हो रहा। फिलहाल इस सेंटर का ओपन हो गया और ये सबमिशन के लिए लिंक ओपन है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं, जब भी आपको गूगल फॉर्म के थ्रू असाइनमेंट सबमिट करने को बोला जा रहा है या इवन ईमेल के थ्रू बोला जा रहा है, तो कुछ गाइडलाइंस हैं, पहले वो समझ लीजिए। पहली गाइडलाइंस मैं आपको बता दूं कि आपका जो आप पीडीएफ बनाओगे अपने कोर्स का, उसका कुछ नाम रखना पड़ेगा आपको। वो नाम कुछ इस प्रकार होगा, आपका enrolment number underscore course code, कुछ इस तरीके से आप अपनी पीडीएफ का नाम रखोगे, ठीक है। कुछ इस तरीके से ध्यान से इस चीज़ को देख लीजिए।
सेकंड थिंग सेकंड थिंग इसकी गूगल फॉर्म आपको ये बताएगा कि आपको असाइनमेंट कितनी बार सबमिट करना है। फॉर एग्जांपल जैसे ये गूगल फॉर्म साफ साफ बोल रहा है कि upload scan copy of your assignment one by one. इसका मतलब दोस्तों ये है, इस पॉइंट का मतलब दोस्तों ये है कि आप लोगों को एक गूगल फॉर्म में सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का असाइनमेंट सबमिट करना है। अगर आपके कोर्स के अंदर पाँच छः सब्जेक्ट हैं तो जितने भी सब्जेक्ट हैं गूगल फॉर्म उतनी बार ही भरा जाएगा। एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, पीडीएफ बनाते समय आप पीडीएफ का साइज़ ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। मैक्सिमम साइज़ जो यहाँ पे फ़िलहाल अलाउ करा जा रहा है वो 10 एमबी का अलाउ किया जा रहा है, तो 10 एमबी से ज़्यादा की पीडीएफ नहीं बनाइएगा। इसके अलावा जनरली एक इस गूगल फॉर्म के अंदर कुछ चेंजेस हैं। चेंजेस क्या हैं जी, जो जनरली क्या होता है, इग्नू के शुरू के जो तीन पेजेस होते हैं उसमें फर्स्ट पेज में तो बोला जाता है कि आप फ्रंट पेज लगाओ, सेकंड पेज में इग्नू का आइडेंटिटी कार्ड और थर्ड पेज में आंसर क्वेश्चंस लगाने को बोला जाता है। लेकिन चेंजेस इसमें यह है कि ये लोग बोल रहे हैं कि भाई फर्स्ट पेज में लगाओ आप इग्नू का identity card, then second page में जो वो फ्रंट पेज होता है एनेक्सर वन में जो अवेलेबल है वो लगाओ, देन थर्ड पेज में जो भी आपका आंसर, जो भी आपका क्वेश्चन पेपर है वो लगाओ। फ्रंट पेज से मेरा मिसाल ये है, मेरी मुराद ये है ये वाला पेज। अब इसका फॉर्मेट कुछ भी हो सकता है, बस जो चीज़ें पूछी जा रही हैं वो सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, आपने लिखी होनी चाहिए प्रॉपरली, ठीक है। तो ये ज़रूर से देख लीजिएगा आप लोग। इसके बाद क्या है कि करेक्ट ईमेल आईडी से गूगल फॉर्म बने। गूगल फॉर्म में ये लोग बोल रहे हैं कि जब आप इसको सबमिट कर दोगे तो आपके पास रिसिप्ट ऑटोमेटिकली रिसीव हो जाएगी, जो एक प्रूफ होगा कि हाँ जी आपने असाइनमेंट सबमिट किए हैं। अगर आप पहले ही ऑफलाइन मोड में असाइनमेंट सबमिट कर चुके हो तो दोबारा से सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। और असाइनमेंट सबमिट बहुत केयरफुली करें, बिल्कुल ऐसा ना करें कि एक ही कोर्स कोड का गूगल फॉर्म बार बार भर रहे हो, एक ही सब्जेक्ट के असाइनमेंट बार बार सबमिट कर रहे हो। प्लीज़ इस तरह की मिस्टेक ना करें, ठीक है। और यहाँ पे कुछ चीज़ें और बोली जा रही हैं कि आप अपना इनरोलमेंट नंबर और अपना नाम वो हर पेज पर लिखो और जो सीरियल नंबर है वो भी हर पेज पर लिखो। ये पॉइंट नंबर टू आप रीड कीजिए, ये बोला जा रहा है कि अपना इनरोलमेंट नंबर, नाम हर पेज के नीचे लिखो और सीरियल नंबर भी लिखो असाइनमेंट में। गूगल ड्राइव में से पीडीएफ अपलोड मत करना, अपने फ़ोन के डिवाइस में सेव करना पीडीएफ, तभी अपलोड करना। ये बात बहुत केयरफुली समझ लीजिए। इसके अलावा और भी रीजनल सेंटर हैं, जैसे लोधी रोड वाला दयाल सिंह कॉलेज का रीजनल सेंटर है, इसको ओपन करोगे तो I think Dayal Singh वाला रीजनल सेंटर भी गूगल फॉर्म का जो उसका गूगल फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ, ये ओपन हो रहा है एज I can see, तो उसको भी आप लोग देख लीजिएगा। Currently the preferred mode is online only, ठीक है। कैप्स, हाँ, इसको आप डिटेल फिल करोगे तो बाकी सारी चीज़ें आपकी फिल हो जाएंगी। अब जैसे देखिए इस गूगल फॉर्म के अंदर क्या बोल रहे हैं, इसके अंदर वही चीज़ बोल रहे हैं जो हमेशा से होती है कि भाई पहले पेज पर अपना इग्नू का आइडेंटिटी कार्ड लगाओ, और नहीं, पहले पेज पर अपना इग्नू का फ्रंट पेज जो होता है वो लगाओ, देन आईडी कार्ड लगाओ, देन आप लगाओ अपना जो भी असाइनमेंट का क्वेश्चन पेपर है। तो इसमें वही चीज़ बोली जा रही है तो जनरली स्टूडेंट्स करते हैं। उसके बाद और भी स्टडी सेंटर की यहाँ पे दिखी हुई है, मैक्सिमम का ऑफलाइन भी है, तो इसको आप अपने अकॉर्डिंगली कर लीजिएगा सबमिट। ठीक है दोस्तों, बाकी वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हो। अगेन मैं रिपीट करूँगा, मैक्सिमम स्टडी सेंटर का अभी लिंक अपडेट होना बाकी है, तो थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिएगा प्लीज़। अभी इतना और वेट कर लिया, ऑनलाइन ही होंगे इतना पता चल गया, तो वो किसी भी दिन सबमिट कर सकते हो ऑनलाइन। बाकी ऑफलाइन का आपको गाइडलाइंस बता दी कि इस दिन आकर सबमिट कर लीजिए और आप सबमिट कर सकते हो अपने ऑफलाइन मोड में अगर आपको सबमिट करना है आपके स्टडी सेंटर की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you.